ऐसा कहा जाता है कि स्वच्छता में भगवान का निवास होता है। हम लोग हमेश अपनी चीजों को स्वच्छ रखने को लेकर चिंतित रहते हैं। हमारा घर, हमारी कार, हमारा शरीर इत्यादी। परंतु यहां एक समस्या है। हमें से बहुत से लोग आम तोर पर बाहरी सते की स्वच्छता का ही ध्यान लगते हैं। जैसे कि आपका घर बाहर से तो ऐसा दिखता है, परंतु अंदर से ऐसा, आपकी कार बाहर से तो अच्छी दिखती है। परंतु अंदर से यह गंदी होती है। अब हमारे शरीर का क्या हम रोज स्नान करके हमारे शरीर, त्वचा और बालों को साफ करते हैं। परंतु क्या हमने अपने शरीर के अंदर छांक कर उसके अंगों तथा उसकी सफाई के बारे में कभी सोचा? सच तो ये है कि हमारे शरीर के विभिन अंगों में टॉक्सिनिक अठा करने की प्रवित्ती होती है ये टॉक्सिन्स कई तरीकों से हो सकते हैं नमबर एक अनोचित मेटबॉलिजम एमम मलक रिया नमबर दो प्रदोशित एमम विशाक्त पानी खाना एमम बातावरण की बचह से नमबर तीन कुछ बीमारियों के बाद के वभाव से हमारा शरीर कमजोर हो जाता है एमम अपनी गारिक शमता के अनुसार काम नहीं कर पाता है विशेश रूप से देखा जाए तो हमारे शरीर में कई अंग हैं जिन पर टॉकसिन जमा हो सकता है जिससे हमारे शरीर में कई बीमारियां हो सकती हैं और उन मेंसे कुछ महत्वपून अंग है नमबर एक हमारा दिल तनाव एम हमारे खाने की वज़े से इस पर प्रभाव पड़ता है नमबर दो हमारा पेट एम किड्नी हमारा पाचन कंत्र एम मलक्रिया भी हमारे लाइफस्टाइल एम फूड हैबिट्स की वज़े से प्रभावित होते हैं 3. दिमाग, तनाव की वचे से दिमाग पर सबसे ज़्यादा टॉक्सिन जमा होता है. 4. लिवर, ये हमारे शरीर का वो हिस्सा है जो हमारे शरीर में से टॉक्सिन निकालने का काम करता है. परंतु कभी-कभी इसमें भी टॉक्सिन जमा हो जाता है. 5. अग्ण्याशे, ये इंसुलिन एवं शुगर बनाने का काम करता है. तो अब ये साफ हो चुका है कि हमारा शरीर धीरे धीरे टॉक्सिन एकठा करता है, जिससे हमारे अंगों पर बुरा प्रभाव पड़ता है. हम अपनी उपरी सते का ध्यानतो रख लेते हैं, परंतो अंद्रोनी सफाई कैसे की जाए? भाग्यवश इसका एकदम सरल एवं प्रभावी उपाए हमारे पास है. अर्जुना, तुलसी, एवं गुडूची आपके दिल को मस्बूत करते हैं. पुन्ननवा एवं बरून आपके पेट और किड्नी को संभालते हैं. तुलसी, आमला, नीम और बाला तनाव को कम करके आपके दिमाग पर से टॉक्सिन हटाते हैं. गुडूची, नीम, तुलसी एवं आमला के साथ मिलकर अग्नियाशय से ज्यादा मात्रा में इंसुलिन निकालने में मदद करता है. काल मेग, बाला एवं नीम के साथ मिलकर लिवर को शक्ति शाली बनाता है एवं खाने का मेटबॉलिजम पनाए रखता है. कुल मिलाकर डेली डिटॉक्स के सारे हर्प्स हमारे शरीर के मेटबॉलिजम एम मन्क्रिया को मेंटेन करके डिटॉक्सिफिकेशन तो करते ही हैं साथ ही हमारे शरीर की अंदरूनी सफाई भी करते हैं अलिमेंट्स वेलनेस डेली डिटॉक्स डिटॉक्स का राम बार गराए अंदर से स्नान